vodafone idea की, जहां vodafone idea की रंगीनता जो बढ़ती जा रही है आपको देखने को मिल रही है कि इसके अंदर पॉजिटिव न्यूज, एक ही न्यूज ने इसके अंदर असर अपना जो व्यू डालने का प्रयास किया है वो सरकार के द्वारा अपना स्टेक लेने के नाम से हुआ है। सुप्रीम कोर्ट और कैबिनेट की अप्रूवल के बाद जो सीतारमण जी ने कहा है कि वो कंपनी के कर्ज के साथ अपने हाथ को नहीं बटा रहे। वर्ल्डिंग पर ध्यान देना, उन्होंने ये कहा है कि जो बकाया था vodafone idea दे नहीं पा रहे थे, और जब vodafone idea ये चीजें दे नहीं पा रही थी उन्होंने उसके अंदर शेयर के प्रति स्टेक लिया है तैंतीस परसेंट का, यानी दस रुपए के हिसाब से। और उन्होंने एक बहुत ही अच्छी बात की है vodafone idea के लिए कि जब vodafone idea कमाएगा तो उनका पैसा फिर वापस आएगा। तो इसका क्या मायने है? इसका मायने ये है कि एक महीना दो महीना तेजी हो सकती है, फिर इसके अंदर गिरावट हो सकती है। क्यों हो सकती है? क्योंकि इसके बाद जो आपको सुनना है, उन्होंने कहा है कि vodafone idea जब कमाएगा, तो अभी तो लॉस ही कर रहा है, कमा कहाँ रहा है, तो जब कमाएगा मतलब साल दो साल तीन साल हो गया इसके अंदर। अब आप समझना कि जब हमारे वित्त मंत्री जी ने ये वर्डिंग बोल दी है कि जब कमाएगा, इसका मतलब फिर कभी ना कभी ये कमाएगा। इसको एक सीट मिल गई और सीट में बैठकर अब ये vodafone idea काम करेगा। हम वेल्डिंग को पकड़ते हैं और एक ऐसी वेल्डिंग पकड़ रहे हैं जो हमारे देश के फाइनेंस मिनिस्टर जी ने बोली है। तो ये कमाएगा तो यहां से संतुष्टि आ गई है कि भाई अगर हमारे पास शेयर है ना तो कभी ना कभी तो vodafone idea कमाएगा, और जब ये कमाएगा तब सरकार का पैसा भी आएगा, जब सरकार का पैसा वापस आएगा तो हमारा भी कुछ प्रॉफिट होगा, और तब होगा जब ये शेयर दस रुपए के बाद भागेगा। तो कहीं ना कहीं आपको अपनी दिशा vodafone idea में पॉजिटिव संकेत के साथ रखनी चाहिए। लेकिन जहां एक कमाने की विषय आ गया है तो जब हम कहीं काम करते हैं तो एकदम पैसा हमें नहीं मिलता, तो ये लंबे सफर का काम हो गया। बातों को पकड़ना और जल्दबाजी में कोई आपको बहुत तेजी के साथ बोल दे सरकार स्टेक ले लिया है तो ये इसका सब कुछ अच्छा हो गया, सारा अच्छा इसके अंदर फंड और बैंक के द्वारा और निवेशकों के द्वारा होने वाला है। ये एक वीडियो इस तरीके से मैंने बना दी है कि यहाँ पर हमने फाइनेंस मिनिस्टर की साइकोलॉजी पकड़ी है। उनका ये मानना है कि उन्होंने कोई कर्जा नहीं लिया है, कर्जा तो vodafone idea के अंदर जो हमारा था ना उसको हमने रूपांतर किया है कि हमें अपना पैसा चाहिए, vodafone idea दे नहीं पा रही थी। तो यहाँ पर एक vodafone idea को जान मिली और राहत मिली, और कल भी मैंने आपको इस वीडियो के बारे में बताया था। तो आपको सारी मनसा vodafone idea में अब दूर की ले जानी पड़ेगी। लेकिन यहाँ एक एक चीज ऐसी होगी कि एक गाड़ी में ए, सीट सारी भरी हुई थी, लेकिन वहां पर vodafone idea के लिए सीट बना दी गई है, वो बना दी गई है सरकार के द्वारा। तो अभी आपको तेजी के संकेत जो देखने को भी मिल सकते हैं, नहीं भी मिल सकते हैं, उस पर बातों पे नहीं जाना है, लंबी दूरी को तय कर।